Hello friend, electrical life में आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, हम डिस्कस करेंगे switch gear and protection के इम्पोर्टेंट एम सी क्यू जो कि jb gupta book के हैं। और आपको पता है कि इससे पहले हम इसका सॉल्यूशन कर रहे थे, लेकिन बीच में मेरी ज्वाइनिंग का प्रोसेस चलने लगा, जिसके कारण मैंने मतलब कि ज्वाइनिंग में मुझे थोड़ा सा काम मतलब सब चीज़ काम था, वो सब मैं करने में मेरे को थोड़ा सा टाइम लगा। अभी मेरी ट्रेनिंग शुरू हो गई है और मैं थोड़ा सा स्टेबल हो गया हूँ, तो मैं कोशिश करूँगा कि अब आपको डेली वन या फिर टू वीडियो डेली अपलोड करूँ, जो कि jb gupta books से रिलेटेड हो या फिर अदर कोई भी चैप्टर्स पकड़ के मैं आपको सॉल्यूशन देता रहूँ। ठीक है, तो बस फ्रेंड्स आपका साथ चाहिए, आपको चैनल को शेयर करना है, सब्सक्राइब करना है। बस आपसे इतनी रिक्वेस्ट है कि चैनल को शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिए। ओके, तो चलिए हम अपने क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। तो question number two zero five, सबसे फर्स्ट क्वेश्चन क्या हमारा है कि अर्थ फॉल्ट रिले are. तो बेसिकली जो अर्थ फॉल्ट रिले है वह बेसिकली यूज जो होता है या फिर होता है तो कैसा रिले होता है? Directional relay, non directional relay, short operate time relay या नन ऑफ this. तो करेक्ट आंसर क्या होगा कि जो अर्थ फॉल्ट रिले है वो बेसिकली होता क्या है? तो देखिए, एक जो अर्थ फॉल्ट रिले होता है यह होता है एक डायरेक्शनल रिले। देखिए, डायरेक्शनल रिले का मतलब क्या होता है कि जैसे सपोज ये आपका कोई ट्रांसमिशन लाइन है, ठीक है, तो यहाँ पे आपने एक रिले लगाया हुआ है। डायरेक्शनल रिले का मतलब क्या है कि सपोज ये सेंडिंग एंड है और ये रिसीविंग एंड है और ये ये आपका रिले लगा हुआ है, ठीक। तो डायरेक्शनल रिले का मतलब होता है कि आप जब भी मतलब कि ये सेंडिंग साइड है तो करंट आपकी हमेशा इधर से जाएगी, लेकिन अगर कोई फॉल्ट हो जाए कोई फॉल्ट हो जाए अगर करंट की डायरेक्शन चेंज हो जाए तो ये जो मतलब कि डायरेक्शनल रिले होता है इसको मतलब इस तरीके से सेट करेंगे कि जब तक करंट की डायरेक्शन इस दिशा में है, ऐसे जा रही है करंट, तब यह ऑपरेट नहीं होगा। लेकिन जैसे ही कोई फॉल्ट आता है, फॉल्ट के कारण अगर करंट की डायरेक्शन चेंज हो जाती है, सपोज लोड पहले इधर था, अब लोड से ही करंट जाने लगी रिसीविंग वो सेंडिंग साइड में, तब ये रिले क्या होगा, ऑपरेट होगा। तो डायरेक्शनल रिले हमेशा जिस दिशा में करंट फ्लो होती है उसके विपरीत दिशा में हम इसको लगाते हैं। और याद रखिएगा कि जो डायरेक्शनल रिले होता है इसको हमेशा हम लोड साइड लगाते हैं, ये याद रखिएगा। कभी भी सोर्स साइड यानी सेंडिंग एंड साइड या फिर सोर्स साइड कभी भी हम डायरेक्शनल रिले को नहीं लगाते हैं, और हमेशा हम कहाँ लगाते हैं इसको, लोड साइड लगाते हैं। ठीक है, अब देखिए जो आपका मतलब कि डायरेक्शनल रिले होता है यह बेसिकली अर्थ फॉल्ट रिले है। तो अर्थ फॉल्ट रिले को बेसिकली हम कैसे यूज करते हैं, प्राइमरी और बैकअप protection दोनों की तरह यूज कर सकते हैं, इसमें कोई वो नहीं है। ठीक है, तो अब देखिए कभी कभी ना जैसे अर्थ फॉल्ट रिले आपने लगाया है तो अर्थ फॉल्ट रिले आप लगाओगे अर्थ फॉल्ट के लिए, तो अर्थ फॉल्ट रिले की जो सेटिंग होगी, जो अर्थ फॉल्ट रिले की सेटिंग होगी, कभी कभी आपसे क्वेश्चन पूछता है कि अर्थ फॉल्ट रिले की जो सेटिंग है वह फेज फॉल्ट से अधिक होती है कि कम होती है। कभी कभी ये क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है कि अर्थ फॉल्ट रिले की सेटिंग फेज फॉल्ट से अधिक होती है कि कम होती है। तो आपको हमेशा याद रखना है कि अर्थ फॉल्ट रिले की जो सेटिंग हम करते हैं वह फेज फॉल्ट से कम पर करते हैं, फेज फॉल्ट से कम पर करते हैं। क्लियर है इतनी चीज़? ओके, ये डायरेक्शनल रिले होता है। अब चलिए हम देखते हैं अपना अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन हमारा क्या है कि the domain of power system where directional over current relay is indispensable are, यानी कि पूछ रहा है कि पावर सिस्टम में where directional over current relay. देखिए डायरेक्शनल ओवर करंट रिले का क्या मतलब है? डायरेक्शनल ओवर करंट रिले का मतलब है कि डायरेक्शन जो रिले की हम सेटिंग करेंगे वो तो डायरेक्शन पे करेंगे ही, लेकिन ओवर करंट का मतलब क्या हो गया कि एक थ्रेशोल्ड करंट होगी, उस करंट से ऊपर जब करंट फ्लो होगी तब जाके आपका ये directional over current relay operate होगा। तो इसका मतलब यही है कि directional over current relay in dis मतलब कि indispensable are in case of parallel feeder protection, in case of ring main feeder protection, both A and B. तो देखिए जो हम बेसिकली मतलब कि कहाँ पे हम इसका यूज करते हैं, तो डायरेक्शनल ओवर करंट रिले आपका पैरेलल फीडर ऑपरेशन में भी हम इसका यूज करते हैं और रिंग मेन फीडर में भी इसका हम इस्तेमाल करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर दो सौ छह जो है इसका आंसर जो होगा ऑप्शन नंबर सी होगा। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन क्या है? अगला है कि directional over current relay have two exciting coil connected across. अब देखिए जो डायरेक्शनल ओवर करंट रिले है इसके पास दो एक्साइटिंग कॉइल होती हैं और ये दोनों एक्साइटिंग कॉइल जो होती हैं वो कैसी कनेक्ट होती हैं? C T secondary of two different phases, V T secondary of two different phases, C T and V T secondaries of the same phase, C T and V T secondary of two different phases. तो दो सौ सात क्वेश्चन नंबर का जो क्वेश्चन है वो क्या है? देखिए डायरेक्शनल ओवर करंट रिले में दो एक्साइटिंग कॉइल होती है। दो एक्साइटिंग कॉइल का मतलब क्या है कि एक सीटी हो गया और एक पीटी, जहां पे आपको वीटी बोला गया है कि वोल्टेज, ठीक है, एक करंट ट्रांसफार्मर और एक पोटेंशियल ट्रांसफार्मर। तो directional over current relay have two exciting coil connected across. तो जो कनेक्टेड होती हैं दोनों एक्साइटिंग कॉइल वह बेसिकली आपकी कनेक्ट होती हैं, जैसे C T and V T secondary, C T का सेकेंडरी, सीटी का सेकेंडरी एंड वीटी यानी कि या पीटी कह सकते हो कि पोटेंशियल ट्रांसफार्मर की सेकेंडरी सेम फेज में।
तो मतलब कि जो आपका मतलब डायरेक्शनल ओवर करंट रिले है इसकी सीटी की सेकेंडरी, ठीक है, आपको पता है कि सीटी हम मतलब कि कैसे लगाते हैं ट्रांसमिशन लाइन के सीरीज में, और जो पीटी हमारा लगता है वो ट्रांसमिशन लाइन के पैरेलल में लगाते हैं, ठीक है, या फिर लोड के सीरीज में और लोड के पैरेलल में हम लगाते हैं। लोड के ये जो पीटी है ये लोड के पैरेलल में और सीटी जो है ये सीरीज में लगा होता है, ठीक है। तो इन दोनों की एक सेकेंडरी कॉइल होगी, इन दोनों का एक सेकेंडरी कॉइल होगी, और ये दोनों सेकेंडरी कॉइल जो होंगी आपस में सेम फेज में होंगी, सेम फेज में होगी। और ये किस कंडीशन में, ये कंडीशन आपकी है डायरेक्शनल ओवर करंट रिले के। तो डायरेक्शनल ओवर करंट रिले में जो सीटी है और जो वीटी है उसकी जो टू एक्साइटिंग कॉइल्स हैं उनको हमेशा हम कैसे लगाएंगे, एक फेज में होंगी वो दोनों। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन क्या है कि directional element connection of directional over current relay are popular described in terms of the angle by which unity power factor balance load current flowing in tripping direction lead the voltage applied to relay potential coil. A protection scheme having the following potential coil and current coil connection in term S. अब देखिए आपको यहाँ पे ये जो दिया है ये रिले दिया हुआ है और ये पोटेंशियल कॉइल का वोल्टेज दिया हुआ और ये करंट कॉइल की करंट दे रखी है। अब देखिए आपको समझना है, ध्यान से समझिए कि पूछा है कि जो पोटेंशियल कॉइल है और ये जो करंट कॉइल है इनके बीच में कितना एंगल फॉर्म होगा अगर यूनिटी पावर फैक्टर है तो। यूनिटी पावर फैक्टर पर देखो यहाँ पे दिया हुआ है यूनिटी पावर फैक्टर, तो उससे हमें नहीं है बैलेंस लोड करंट फ्लो हो रही है, लेकिन अगर protection, देखिए यहाँ पे क्वेश्चन क्या है कि ये protection scheme having the following potential coil and current coil connection is terms है, तो इनके बीच में नॉर्मली कितना होता है, यही आपसे पूछ रहा है, ठीक है, यही आपसे पूछ रहा है, तो अब आपको बताना है, ठीक है। अब देखिए तो अगर आप ध्यान से समझें तो अगर हम बात करें तो रिले जो होते हैं नॉर्मली कनेक्ट होते हैं ये फेज मैनर में। कैसे होते हैं, ये फेज में कनेक्ट होते हैं और ये नॉर्मली फेज मैनर में कनेक्ट होते हैं, ठीक है, फेज की तरह हम इसको कनेक्ट करते हैं। तो जो हमें पूछा गया है फेज मैनर में अगर कनेक्ट हो रहे हैं तो ये जो पोटेंशियल कॉइल का वोल्टेज होगा ये आपका लाइन वोल्टेज होगा, ठीक, और ये जो करंट कॉइल की करंट होगी ये आपकी फेज करंट होगी कि फेज करंट कितनी होगी। अगर आपने थ्री फेज डायग्राम देखा होगा, कभी भी थ्री फेज सर्किट का डायग्राम देखा होगा, तो अगर आपने ये देखा होगा कि ये आपका है और यहाँ से जो करंट जाती है, मान लो ये आई ए है, तो इनके बीच में हमेशा कितने डिग्री का कोण बनता है, थर्टी डिग्री का कोण बनता है। देखिए अगर आपने देखा होगा तो जैसे ये तीन फेज आपने बना लिया आर वाई बी, अब इसको वी नाम दे दो, we we B, तो करंट जो होती है इससे पीछे पीछे चलती है, तो करंट कुछ इस तरीके से आपकी चलेगी, ठीक है। तो ये करंट जैसे ही ये पीछे की तरफ जाएगी तो इनके बीच में जो एंगल बनता है, ये जो होगी, ये मान लो आई वाई है, तो इनके बीच में जो एंगल बनता है वो एंगल बनता है आपका थर्टी डिग्री का। तो जो मतलब कि कॉइल है, ठीक है, यानी कि जो पोटेंशियल कॉइल है और जो करंट कॉइल है, इनके बीच का जो एंगल बनेगा वो थर्टी डिग्री कनेक्शन होगा। कितना होगा? थर्टी डिग्री होगा। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन देखिए क्या है। अगला क्वेश्चन है कि the distribution system shown in figure is to be protected by the over current system of protection. For proper fault discrimination directional over current relay will be required at location. यानी कौन से लोकेशन पर हमको डायरेक्शनल ओवर करंट रिले की ज़रूरत पड़ेगी, आपसे यही पूछा गया है, ठीक है। अब देखिए मैंने आपको बताया है कि जो डायरेक्शनल रिले है वो मेनली यूज कहाँ पे होता है, तो ये यूज होता है लोड पॉइंट पे, ठीक है। मेनली कहाँ पे यूज होता है, तो यह यूज होता है आपका लोड पॉइंट पे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर दो सौ नौ मैं देखिए ध्यान से समझिएगा, ठीक है, कि हम इसको कहाँ पे यूज करते हैं, मेनली लोड पॉइंट पर यूज करते हैं। अब देखिए सपोज, अब ध्यान से समझिएगा कि एक रिले ये है, एक रिले ये है, एक रिले ये है, एक रिले ये, एक रिले ये है, ठीक है। तो कहाँ कहाँ पे हमको डायरेक्शनल ओवर करंट रिले की ज़रूरत पड़ेगी, अगर आप ध्यान से समझो, आप देखो ध्यान से समझना बस, कि सपोज एक फॉल्ट यहाँ पे आ गया और एक फॉल्ट यहाँ पे आ गया, ठीक है। अब देखिए इधर भी सप्लाई साइड है, इधर भी सप्लाई साइड है, क्लियर है। ध्यान से समझिएगा बस कि सप्लाई साइड कहाँ कहाँ पे आपका है। अगर फॉल्ट की लोकेशन मैंने बता दिया कि यहाँ यहाँ फॉल्ट हो रहा है सपोज, ठीक है, यहाँ फॉल्ट होगा तो यहाँ से जो करंट जा रही होगी, ध्यान से देखिएगा, यहाँ से जो करंट, पहले तो करंट की डायरेक्शन ऐसी रही होगी, फिर ये बीच में ये आपका है पट्टी, फिर उसके बाद इधर की करंट इधर से ऐसे जा रही होगी। क्लियर है, इतना समझ में आ रहा है ना कि जब पहले जब फॉल्ट नहीं हुआ था तो फिर करंट आपकी कुछ इस तरह से और कुछ इस तरह से जा रही थी, लेकिन जैसे ही यहाँ पे फॉल्ट हो गया तो अब देखिए जैसे ही फॉल्ट हुआ यहाँ पे तो सारी की सारी करंट अब यहाँ पे घूम के, ये वाली करंट ऐसे घूम के आएगी, और फिर यहाँ फॉल्ट हुआ तो ये करंट पूरा इधर ना जाके इधर से घूम के इधर आ जाएगी। आ जाएगी कि नहीं आ जाएगी? आप इस बात से सहमत होना चाहिए, क्योंकि जब फॉल्ट यहाँ पे हुआ है तो फिर ये वाली करंट अब पूरी नहीं जाएगी इधर, क्योंकि इधर से भी करंट आपकी मूव होके इधर आ जाएगी। अब क्लियर है इतनी चीज़? अब देखिए ध्यान से, उसके बाद अगर हम बात करें इस वाले, मतलब कि इस वाले ग्रिड में, मतलब देखिए ये थर्टी इधर इस साइड, इस साइड आप देखेंगे कि जैसे ही यहाँ फॉल्ट हुआ तो करंट की डायरेक्शन तो इसमें तो यहीं से यहीं तक, क्योंकि फॉल्ट यहाँ हुआ तो करंट की डायरेक्शन यहाँ हो जाएगी। फिर लेकिन ये जो तीसरे नंबर पे जो रिले है इसकी डायरेक्शन चेंज हो जाएगी, यानी करंट की डायरेक्शन कुछ इस तरीके से हो जाएगी हो जाएगी। क्लियर है? फॉल्ट हुआ तो करंट फिर यहीं से पास होगी, ठीक है। तो करंट जब यहाँ से पास हो रही है तो आप ध्यान से देखिए कि जो एक नंबर का रिले है, एक नंबर, ये आपका नॉन डायरेक्शनल रिले है। कैसा नहीं रिले है ये? Non directional. क्यों? क्योंकि देखो यहाँ पे करंट की डायरेक्शन चेंज नहीं हुई, करंट की डायरेक्शन उसी दिशा में फ्लो हो रही है। देख रहे हो ना आप, देख लो करंट की डायरेक्शन उसी तरह है। तो यहाँ पे हमें डायरेक्शनल रिले की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि मैंने पहले बताया कि रिले, डायरेक्शनल रिले हमेशा हम करंट पहले जिस साइड में फ्लो हो रही है नॉर्मल कंडीशन में, उसके विपरीत दिशा में डायरेक्शनल रिले की करंट सेटिंग करते हैं, ठीक है। तो फिर यहाँ पे अब आप देखोगे तो करंट तो सेम दिशा में फ्लो हो रही है, तो एक रिले जो है नंबर एक वाला यहाँ पे नॉन डायरेक्शनल रिले होगी, लेकिन दो नंबर पे जो है, यानी दो नंबर पे जो रिले लगा हुआ है, यहाँ पे करंट की डायरेक्शन पहले इस दिशा में थी, लेकिन फॉल्ट आने के बाद अब इसकी डायरेक्शन चेंज हो गई। तो इसका मतलब है यहाँ पे हमको डायरेक्शनल रिले की ज़रूरत पड़ेगी। यहाँ पे हमको कौन सी रिले की ज़रूरत पड़ेगी? डायरेक्शनल रिले की ज़रूरत पड़ेगी। क्लियर है? तो दो नंबर पे हमारा डायरेक्शनल रिले होगा। आप देखिए तीन नंबर पर, तो तीन नंबर पर भी आप देखेंगे कि पहले करंट की डायरेक्शन कुछ इस तरीके की थी, कुछ इस तरीके की थी, लेकिन अब चेंज हो गई है। तो जब अब चेंज हो गई तो इसका मतलब यहाँ पे भी डायरेक्शनल रिले की ज़रूरत पड़ेगी। यहाँ पे कौन सी रिले की ज़रूरत पड़ेगी? डायरेक्शनल। और चार नंबर पे आप देखोगे तो चार नंबर पे आपकी करंट सेम डायरेक्शन में जा रही है, जिस तरह से पहले फ्लो हो रही थी उसी तरह से तब भी फ्लो हो रही थी, तो यहाँ पे हमको नॉन डायरेक्शनल रिले की ज़रूरत पड़ेगी। तो आप ध्यान से समझ सकते हो कि दो और तीन, दो और तीन पर हमें कौन से रिले की ज़रूरत पड़ेगी? Non directional relay, sorry directional relay की। और एक और चार पे हमको कौन से रिले की ज़रूरत पड़ेगी? तो वहाँ पे हमको ज़रूरत पड़ेगी नॉन डायरेक्शनल रिले की। क्लियर है? तो आपसे डायरेक्शनल रिले पूछा है तो आप डायरेक्शनल ओवर करंट रिले बता दो कहाँ कहाँ पे लगेगा। नॉन डायरेक्शनल रिले पूछता तो आप ये बता देते हैं। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो करेक्ट आंसर होगा आपका दो एंड तीन। कितना होगा? टू ज़ीरो नाइन क्वेश्चन का जो आंसर है वो ऑप्शन नंबर बी होगा। देखिए पांचवें रिले का कोई मतलब है ही नहीं, यहाँ पे कहीं भी मान लो फॉल्ट हो रहा है सपोज, ठीक है, सपोज यहाँ फॉल्ट हुआ, ठीक है, यहाँ जब फॉल्ट होगा तो करंट तो पहले ही इसी डायरेक्शन में जा रही है, ठीक है, तो करंट यही डायरेक्शन में जाएगी, ठीक है, करंट इस डायरेक्शन से आ रही थी तो करंट इसी डायरेक्शन से आएगी, तो यहाँ पे हमको नॉन डायरेक्शनल रिले की ज़रूरत पड़ेगी बेसिकली। ओके, चलिए अब हम देखते हैं अगला क्वेश्चन। चलिए अगला क्वेश्चन है, सेम देखिए उसी तरह का क्वेश्चन है, बस ध्यान से समझिएगा आप। क्वेश्चन क्या कह रहा है कि power system with two generator is shown in the figure below. The system generated buses and transmission line is protected by six over current relay R one to R six. Assuming a mix of directional and non-directional relays and appropriate location, the remote backup relay for R four R. यानी आर फोर के लिए बैकअप रिले का काम कौन सा करेगा और वो रिले कौन सा होना चाहिए, वो रिले आपका होना चाहिए directional and non directional relay है, ठीक है। तो बेसिकली आपको बताना है कि यहाँ पे जो सिक्स ओवर करंट रिले हैं वो दोनों में मिक्स हैं, तो इसके लिए बैकअप यानी आर फोर रिले के लिए जो बैकअप रिले का काम है वह कौन करेगा, यही आपसे पूछा जा रहा है। अब ध्यान से समझिएगा, मैंने सबसे पहले आपको क्या बताया कि जो मतलब कहाँ पे हमको डायरेक्शनल रिले लगाना है, कहाँ पे नॉन डायरेक्शनल रिले लगाना है, ठीक है। तो कहाँ पे हमको डायरेक्शनल लगाना है, कहाँ पे नॉन डायरेक्शनल लगाना है, तो ध्यान से समझिएगा कि आपसे पूछा क्या है कि आर फोर के लिए कौन सा रिले बैकअप रिले की तरह काम करेगा। तो देखिए आर फोर जो होगा, यानी आर फोर के लिए बैकअप रिले पूछ रहा है, तो इसका मतलब आर फोर के पास पहले प्राइमरी protection होगा, यानी कि प्राइमरी जिसको आप मेन protection कहते हो, तो आर फोर के पास तो मेन protection होगा। लेकिन अगर आर फोर फेल्ड हो जाता है, आर फोर मान लो कि फॉल्ट को जज नहीं कर पाता, फॉल्ट को क्लियर नहीं कर पाता, तो इसके लिए हम लोग यूज करते हैं एक बैकअप रिले का। तो बैकअप रिले हमारा कौन सा हो सकता है, आर वन होगा, R two, R three, R five, R six, कोई भी हो सकता है, या फिर टोटल हो सकते हैं, या फिर इनमें से कुछ होंगे, ठीक है। तो जो बैकअप रिले हम यूज करते हैं, जब मेन रिले हमारा काम करना बंद कर देगा तो उसके जगह पे कोई और एक बैकअप protection रखते हैं, और उस बैकअप protection के लिए हमारा कौन सा रिले काम करेगा यही आपको बताना है, और वो किसके लिए, आर फोर के लिए। चलिए तो समझते हैं ध्यान से। सबसे पहले देखिए जो ये सोर्स साइड है, यहाँ से करंट की डायरेक्शन जो होगी कुछ इस तरीके की होगी, कुछ इस तरीके की, ठीक है। और उसके बाद इधर से अगर हम देखें तो करंट की डायरेक्शन कुछ इस तरीके की होगी, होगी कि नहीं होगी, कुछ इस तरीके की होगी। ओके, इसमें कोई डाउट नहीं है। चलिए अब देखिए हम समझते हैं कि कहाँ पे हमारा डायरेक्शनल रिले होगा, कहाँ पे हमारा नॉन डायरेक्शनल रिले होगा। ध्यान से अगर आप समझिए तो देखिए बैकअप protection का काम कौन सा हमारा करेगा। अगर सपोज फॉल्ट हमारा इस लोकेशन पे आ गया और इस लोकेशन पे और इस लोकेशन पे, यही तीन जगह फॉल्ट आएगा हमारा। अगर आपको पता है, ठीक है, आपको पता है कि फॉल्ट आपका तीन जगह पे आया है, तो आप ध्यान से देख रहे हो कि आपका जो मतलब कि यहाँ से अगर आप देखो तो आर वन के लिए तो करंट की डायरेक्शन सेम है, आर वन के लिए क्या है, करंट की डायरेक्शन सेम है, लेकिन are to के पास तो पहले ऐसी करंट होनी थी, फॉल्ट के बाद करंट की डायरेक्शन कुछ इस तरीके की हो जाएगी, जो कि मैंने पहले बता दिया आपको, ठीक है। तो उसी तरह से इसमें भी देख सकते हो कि फॉल्ट के बाद कुछ डायरेक्शन इस तरीके की चेंज हो जाएगी। अब देखिए आप समझ रहे हो कि आर फोर जो है वो कौन सा रिले है। आर फोर के पास जो हमारा रिले यूज हो रहा है वो आपका हो रहा है डायरेक्शनल रिले, डायरेक्शनल रिले, ठीक है, डायरेक्शनल रिले, ठीक है। लेकिन आर वन के पास होगा आपके पास कौन सा रिले, नॉन डायरेक्शनल रिले, क्योंकि इसी दिशा में आपका करंट जाएगी, ठीक है, इसी दिशा में आपका करंट जाएगी। और यहाँ पे भी आपका कौन सा होगा, नॉन डायरेक्शनल रिले होगा। लेकिन अगर फॉल्ट यहाँ पे हो रहा है, ठीक है, फॉल्ट देखो ध्यान से समझना, ये फेल्ड हुआ, ये अगर फेल्ड हुआ तो फिर काम कौन सा आपका करेगा, ध्यान से समझो ना। अगर ये वाला फेल्ड हो गया, समझना है मुझको, यहाँ पे तो हमको पता है कौन कौन सा, देखो यहाँ पे फिर अगर आप देखो फॉल्ट इस तरीके से हुआ तो करंट की डायरेक्शन ऐसे होगी, फिर ऐसे होगी, ठीक है। लेकिन आपको बताना है कि आर फोर के लिए बैकअप protection कौन करेगा, क्योंकि आर फाइव के पास डायरेक्शनल हो गया और यहाँ पे नॉन डायरेक्शनल हो गया, ठीक है, यहाँ पे नॉन ओ हाँ नॉन डायरेक्शनल हो गया। तो इसके लिए बैकअप का काम कौन करेगा, अगर ये फेल्ड हो गया तो इसकी जगह पे कौन सा काम करेगा। तो आप ध्यान से समझो कि अगर यहाँ फॉल्ट हुआ, ठीक, यहाँ पे फॉल्ट हुआ, ये क्लियर नहीं किया, ये क्लियर अगर नहीं कर पाया, ठीक है, तो अब ध्यान समझ रहे हो कि कुछ इस तरीके की करंट यहाँ पे फ्लो हो रही है, ठीक है, डायरेक्शन जो है करंट की कुछ इस तरीके से फ्लो हो रही है। तो डायरेक्शन अगर करंट की इस तरीके से फ्लो हो रही है तो इसका मतलब इधर से जो करंट फ्लो होगी इसी डायरेक्शन में फ्लो होगी, तभी तो बैकअप रिले के लिए काम करेगा ना, तभी तो इसके लिए बैकअप रिले का काम होगा। तो इसका मतलब यहाँ से अगर देखें तो आर सिक्स करंट जो होगी, आर सिक्स, वह आपकी बैकअप करंट की तरह काम करेगी। कैसी काम करेगी, बैकअप रिले की तरह काम करेगा आर सिक्स, क्योंकि करंट की डायरेक्शन दोनों में देखो सेम है, ठीक है। उसके बाद आर वन को अगर आप देखोगे तो आर वन में भी करंट की डायरेक्शन कुछ इस तरीके से आएगी और इसके लिए बैकअप का काम करके जाए, क्योंकि are to में आपके पास तो नॉन डायरेक्शनल रिले लगा हुआ है और इसकी डायरेक्शन डिफरेंस है, ठीक है। इस वाले फेज में कुछ इस तरीके से करंट आएगी, ठीक है, अगर यहाँ फॉल्ट होता है तो ध्यान से अगर समझो, सपोज सिर्फ यहीं पे फॉल्ट हुआ ना, तो फिर यहाँ पे जो फॉल्ट हुआ तो करंट कुछ इस तरीके की होगी और कुछ इस तरीके की होगी, ठीक है। और ये वाली करंट तो यहीं से चली जाएगी ना, फॉल्ट यहाँ पे हुआ है, फॉल्ट अगर यहाँ पे हुआ है तो दो ही करंट आ सकती है यहाँ पे, एक तो ए वाली और एक ए वाली, ठीक है। तो इसमें जो are to है ये कब ऑपरेट होता है, जब इसमें ये नॉन डायरेक्शनल है, वो सॉरी ये डायरेक्शनल रिले है, आर फाइव क्या है, ये डायरेक्शनल रिले है, तो ये दोनों तब ऑपरेट होंगे जब करंट की डायरेक्शन चेंज होगी। तो इसका मतलब आर फाइव और are to तो ऑपरेट ही नहीं होंगे। तो यहाँ पे ऑपरेट कौन सा होगा, तो ऑपरेट होगा आर सिक्स और आर वन. इसलिए आर फोर के लिए जो बैकअप रिले की तरह काम करेगा वह आपका काम करेगा आर वन और आर सिक्स, आर वन और आर सिक्स. ओके, तो क्लियर है। तो क्वेश्चन नंबर दो सौ दस का जो आंसर है वो ऑप्शन नंबर डी है। चलिए अगला क्वेश्चन है कि consider the following statement, distance relay used for the protection of transmission line might operate undesirably due to. Option क्या है, magnetizing current inrush, power swing, series compensating capacitor, switching over voltage. तो देखिए क्या आपसे पूछ रहा है question, consider the following statement distance relay. अब देखिए डिस्टेंस रिले की अगर हम बात करें तो डिस्टेंस रिले बेसिकली हमारा डिपेंड करता है कि जहाँ पे आपने रिले लगाया है और जैसे फॉल्ट जहाँ पे हुआ और रिले के बीच की जो डिस्टेंस है उनके बीच में we by आई का जो रेशियो होता है, या फिर जिनके मतलब कि डिस्टेंस रिले फॉल्ट पॉइंट और रिले के बीच की डिस्टेंस के ऊपर जो रिले हम बनाते हैं वह हमारा होता है डिस्टेंस रिले। और distance relay basically V by I ratio पर काम करता है। डिस्टेंस रिले बेसिकली किस पर काम करता है, we by I ratio पे काम करता है। और डिस्टेंस रिले को ही हम क्या बोलते हैं, इम्पीडेंस रिले भी बोलते हैं। याद रखिएगा डिस्टेंस रिले को हम इम्पीडेंस रिले भी बोलते हैं। तो देखिए अब अगर आप समझ रहे हो तो ध्यान से देखिए, देखिए इसका स्टेटमेंट दिया है तो इसका ऑप्शन भी दिया होगा। तो देखिए आप दीजिए स्टेटमेंट, तो करेक्ट कौन सा होगा आपसे यही पूछ रहा है। तो देखिए इसको हम देख लेते हैं कौन सा हमारा करेक्ट होगा, ध्यान से समझिएगा बस। देखिए तो जो distance relay used for the protection of transmission line might operate undesirably due to, तो अनडिजायरेबली जो होगा हमारा क्या होगा, वो बेसिकली पावर स्विंग पर और सीरीज कंपनसेटिंग कैपेसिटर पर, इन दोनों चीज़ पर हमारा डिपेंड करता है, ठीक है। <clears throat> ओके, तो डिस्टेंस रिले जो होगा बेसिकली हमारा इम्पिडेंस रिले होता है और ये बेसिकली पावर सर्ज और कंपनसेटिंग कैपेसिटर, इन दोनों के लिए हमारा यूज किया जाता है। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन है।
देखिए, the in distance protection the relay measures, तो डिस्टेंस protection में रिले क्या मेजर करता है आपका? तो देखिए, तो जो डिस्टेंस protection है यानी distance protection basically distance relay से हम मेजर करेंगे, तो डिस्टेंस रिले बेसिकली आपका मेजर करता है। देखो निगेटिव सीक्वेंस तो होगा ही नहीं, डिस्टेंस मतलब V by I ratio, V by I का रेशियो यानी इम्पिडेंस, इम्पिडेंस कभी भी आपको निगेटिव सीक्वेंस इम्पिडेंस नहीं मेजर करके देता है, ठीक है। तो ये हमेशा क्या मेजर करके देगा, positive sequence impedance of the line from relay up to the fault point. तो positive sequence impedance of the line from relay up to fault point, तो फॉल्ट पॉइंट तक जो पॉजिटिव सीक्वेंस इम्पिडेंस है वह डिस्टेंस रिले के द्वारा हम protection जोन में करते हैं। क्लियर है? तो इसका करेक्ट आंसर जो होगा ऑप्शन नंबर बी होगा। चलिए अगला है, if the fault occurs near the relay the V by I ratio will be. अब देखिए कोई फॉल्ट रिले के पास हो रहा है तो जो we by आई का रेशियो होगा वो क्या होगा, ज़्यादा होगा कि कम होगा? देखिए ध्यान से समझना बस क्या मैं कह रहा हूँ। अगर देखिए जब भी कहीं पे फॉल्ट होता है तो आपको एक कॉमन सी बात बताता हूँ, कहीं पे फॉल्ट होता है तो इसका मतलब आप कहते हो कि करंट बढ़ जाती है और उस पर्टिकुलर जगह पे वोल्टेज कम हो जाता है, ठीक है। उस पर्टिकुलर जगह पे क्या होता है, वोल्टेज कम हो जाता है। अब तो फिर आपसे पूछ रहा है सपोज कि एक नॉर्मल कंडीशन में या फिर हम बात करें कि फॉल्ट कंडीशन में करंट आपकी इंक्रीज होती है और फॉल्ट पॉइंट पर वोल्टेज जो होता है वो घट घट जाता है। तो फॉल्ट पॉइंट पर V by I ratio measured जो करते हैं तो C T and P T का वोल्टेज होता है वो बेसिकली डिपेंड करता है डिस्टेंस के ऊपर, ठीक है। अगर आप ध्यान से समझो कि जहाँ पे फॉल्ट हुआ, जहाँ पे फॉल्ट हुआ वो रिले से दूर है, सपोज रिले से दूर है, तो जहाँ पे फॉल्ट हुआ रिले से दूर है, तो रिले से दूर है तो इसका मतलब फॉल्ट की जगह पे तो वोल्टेज, अब अगर देखो डिस्टेंस आप बढ़ा रहे हो, जब डिस्टेंस हम बढ़ाते हैं, ठीक है, जब डिस्टेंस हम बढ़ाते हैं तो हमारा जो पीटी है वो क्या होगा, वोल्टेज वहाँ पे कम होगा। यानी कि देखो जब पीटी है, अगर फॉल्ट दूर हो रहा है, फॉल्ट जब दूर हो रहा है तो वोल्टेज हमारा क्या होगा, कम होगा और करंट हमारी वहाँ पे ज़्यादा होगी, ठीक है। ये फॉल्ट पॉइंट की बात कर रहे हैं। लेकिन अगर पास हो रहा है, पास हो रहा है, सॉरी ये जब पास होगा तो वोल्टेज हमारा कम होगा और करंट तो ज़्यादा ही होगी। लेकिन जब दूर होगा तो हमारा वोल्टेज ज़्यादा होगा और करंट कम होगी। सपोज जब फॉल्ट और रिले के बीच में डिस्टेंस ज़्यादा है तो वोल्टेज ज़्यादा होगा, करंट कम होगी। लेकिन रिले और फॉल्ट के बीच में डिस्टेंस कम है तो वोल्टेज कम होगा और फॉल्ट वो सॉरी वोल्टेज कम होगा और करंट ज़्यादा होगी। क्लियर है? तो आपसे पूछ रहा है कि if the fault occurs near the relay, जब फॉल्ट रिले के पास होगा तो we by I ratio क्या होगा? तो वोल्टेज कम होगा, करंट ज़्यादा होगी, तो रेशियो ऑटोमेटिकली क्या हो जाएगा? कम हो जाएगा ना। क्या होगा? कम होगा ना। तो lower than that of if fault occurs away from the relay, यानी कि जहाँ पे रिले आपका जैसे <clears throat> fault से दूर है, सॉरी फॉल्ट रिले से दूर हुआ है तो वोल्टेज ज़्यादा होगा, करंट कम होगी, तो इसका रेशियो ज़्यादा होगा, इसका रेशियो मैक्सिमम होगा, ठीक है। लेकिन अगर फॉल्ट नियर रिले हो रहा है तो वोल्टेज कम होगा और आई जो होगी वो ज़्यादा होगी, तो ये मिनिमम है, ये मिनिमम है। तो क्या है? Lower than that if the fault occurs away from the relay. तो रिले से दूर होने वाले फॉल्ट के कारण जो we by I ratio होगा वह रिले के पास होने वाले <clears throat> मतलब कि फॉल्ट से we by I ratio कम होगा। क्लियर है? आप बात समझ गए होंगे, तो ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा इसका। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है कि impedance relay may be use. Impedance relay use किया जाता है, may use balance beam structure, induction cup structure, shaded pole structure, either A or either B. तो टू वन फोर दो सौ चौदह नंबर का जो क्वेश्चन है इसको देखो आपको याद करना है, आप याद कर लीजिए कि ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखिए अगला क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है कि impedance relay can be used for. तो impedance relay can be used किसके लिए यूज किया जा सकता है? फेज फॉल्ट के लिए, अर्थ फॉल्ट के लिए, both earth and phase faults, none of the above. Two fifteen दो सौ पंद्रह नंबर का जो क्वेश्चन है उसका करेक्ट आंसर क्या होगा? तो इसका करेक्ट आंसर होगा फेज फॉल्ट ओनली। तो देखिए इम्पिडेंस रिले जो हम यूज करते हैं वो हमेशा करते हैं फेज फॉल्ट के लिए, ठीक है। और अगर हम बात करें तो जो इम्पिडेंस रिले होता है यह बेसिकली एक voltage restrained over current relay होता है। कौन सा होता है? Voltage restrained. अब देखिए यानी कि देखिए कोई भी रिले होता है उस रिले में हम क्या करते हैं कि जैसे देखिए सीटी भी लगा होता है और पीटी भी लगा होता है, ठीक है। तो सीटी और पीटी दोनों लगा होता है, आपको क्लियर है कि इसमें हम सीटी भी लगाते हैं और पीटी भी लगाते हैं, ठीक है। तो जो हमारा रिस्ट्रेंट टॉर्क जनरेट होता है, ठीक है, वह पीटी के कारण होता है, और जो डिफ्लेक्टिंग टॉर्क या फिर आप मतलब कह सकते हो कि डिफ्लेक्टिंग टॉर्क जो हमारा जनरेट होता है या फिर मतलब कि रिले को मतलब फॉल्ट की कंडीशन में आने के लिए जैसे एक डिफ्लेक्टिंग टॉर्क आपका जो जनरेट होता है वो होता है सीटी के कारण जनरेट होता है। किसके कारण? सीटी के कारण, ठीक है। तो अगर हम बात करें तो जो आपका इम्पिडेंस रिले है इसमें एक पीटी होता है और एक सीटी होता है, ठीक है, सीटी और पीटी। तो पीटी में जो होगा ये रिस्ट्रेंट टॉर्क रिस्ट्रेंट टॉर्क ज़्यादा होता है जब नॉर्मल कंडीशन होती है, टीडी से, रिस्ट्रेंट टॉर्क टीडी से ज़्यादा होती है। इस कंडीशन में जब भी ऐसी कंडीशन आपको दिखेगी, इसका मतलब है कि इम्पीडेंस रिले आपका नॉर्मल मतलब कंडीशन में वर्क है, यहाँ वहाँ पे कोई भी फॉल्ट नहीं है। लेकिन अगर सीटी यानी कि जो डायरेक्शन मतलब बेसिकली एक तरह से सीटी जो आपको डायरेक्शन प्रोवाइड करता है, उसमें अगर टीडी ज़्यादा हो गया टीआर से, यानी रिस्ट्रेनिंग टॉर्क डायरेक्शनल टॉर्क से ज़्यादा हो गया, sorry restraining torque directional torque से कम हो गया, उस कंडीशन में हम बोलते हैं कि फॉल्ट आ गया। उस कंडीशन में हम क्या बोलते हैं, फॉल्ट आ गया। तो इस कंडीशन से हम बोल देते हैं कि जो इम्पीडेंस रिले है बेसिकली क्या होता है आपका, एक वोल्टेज रिस्ट्रेंड, यानी कि जो रिस्ट्रेंड जनरेट होता है वो वोल्टेज कॉइल के कारण यानी पीटी के कारण होता है, तो इसलिए इसको हम बोलते हैं voltage restrained over current relay. तो इम्पीडेंस रिले को हम क्या बोलते हैं, voltage restrained over current relay. ठीक है, तो अगर बात करें अगला क्वेश्चन जो है दो सौ सोलह का, an impedance relay is a, एक इम्पीडेंस रिले क्या होता है, तो एक इम्पीडेंस रिले होता है voltage restrained over current relay, voltage restrained over current relay. Clear है। चलिए अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है threshold characteristic of a plane impedance relay in a complex Z plane is a. तो इम्पीडेंस रिले के लिए जो हम जेड प्लेन बनाएंगे तो उसकी थ्रेशोल्ड कैरेक्टरिस्टिक कैसी होगी, आपको यही बताना है। देखिए जब भी हम मतलब एक तरह से बनाते हैं तो कुछ इस तरीके से हम बनाते हैं, ध्यान से देखिएगा कि कुछ इस तरीके से यहाँ पे यक्स होता है, ये आर होता है, ठीक है, कुछ सर्किट इस तरीके से हम दिखाते हैं और दिखाते हैं कौन सा रिले हमारा कहाँ पे होगा, ठीक है, इस तरीके से हम दिखाते हैं। तो क्वेश्चन नंबर दो सौ सत्रह का जो circle with the centre at the origin, तो जो हमारा प्लेन इंपिडेंस रिले, देखिए प्लेन इंपिडेंस रिले बोला है, कौन सा रिले, प्लेन इंपिडेंस रिले, तो सर्किल के बिल्कुल एकदम बीचों बीच ही आपका मतलब कि मतलब लाई करेगा, मतलब यहाँ पे आपका पाया जाएगा। तो circle with the centre at the origin, तो सर्किल के बिल्कुल सेंटर पे आपका कौन सा रिले पाया जाएगा, plane impedance relay, plane impedance relay. Okay, चलिए अगला, on transient fault open circuit and impedance relay, तो on transient fault O C and over current and impedance relay, under reach, over reach, reach affected, none of this. तो दो सौ अट्ठारह नंबर का जो क्वेश्चन है इसको आपको बताना है, ठीक है। तो देखिए ऑन ट्रांजिएंट कंडीशन मतलब फॉल्ट, ट्रांजिएंट फॉल्ट का मतलब क्या होता है कि कुछ ऐसा फॉल्ट जो मतलब अचानक से आए, ठीक है, कुछ ही समय के लिए आए, अचानक से आए, फिर तुरंत आपका क्या हो जाए, खत्म हो जाए।
ठीक है, तो वहाँ पे over current relay and impedance relay जो होगा वो क्या होगा, तो वहाँ पे वो अंडर रीच रहेगा, यानी कि पहुँचने की कोशिश करेगा तभी तक वो फॉल्ट खत्म हो जाता है। ठीक है, ट्रांजिएंट फॉल्ट बेसिकली आपको पता है कि ट्रांजिएंट फॉल्ट जो होता है वह ज़्यादा समय के लिए नहीं होता है। ठीक है, तो यहाँ पे जो होगा ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है कि the structure used in reactance relay is, तो रिएक्टेंस रिले में जो हम स्ट्रक्चर यूज करते हैं वो कैसा होता है, रिएक्टेंस रिले में जो स्ट्रक्चर यूज किया जाता है वो कैसा होता है। दो सौ उन्नीस नंबर का क्वेश्चन है और आपको इसे बताना है। तो देखिए बताइए क्या होगा, दो सौ उन्नीस नंबर का जो क्वेश्चन है, तो बहुत ही आसान क्वेश्चन है, आप इसको आराम से बता सकते हो कि आइदर ए आर बी। ठीक है, तो इसको याद करने की बात है, आप इसको याद कर लीजिए, नॉर्मल क्वेश्चन है, मुझे नहीं लगता बहुत कठिन है। थोड़ा सा मैं आपको रिएक्टेंस रिले के बारे में बता देता हूँ कि रिएक्टेंस रिले आपका होता क्या है। तो रिएक्टेंस रिले बेसिकली एक हाई स्पीड रिले होता है, ठीक है, और ये कंसिस्ट करता है two units and over current developing positive torque and current voltage directional element. तो देखिए अगर हम समझें तो इसमें एक सीटी भी आपका होगा और पीटी भी होगा, ठीक है, दो यूनिट्स जिस तरह से हम बोल रहे हैं कि यूज करते हैं। तो बेसिकली इसमें दो यूनिट हम ओवर करंट डेवलप, मतलब सीटी का जो होगा इसमें दो कॉइल हम यूज करते हैं सीटी के लिए, ठीक है। आपने देखा होगा कहीं कहीं पे भी कुछ इस तरीके की हमारी कॉइल को डिज़ाइन किया जाता है, ठीक है, सीटी की। तो दो कॉइल होगी, तो बेसिकली इनके बीच में यहाँ दोनों पे करंट फ्लो होगी, ठीक है, दोनों में करंट फ्लो होगी। अब ये दोनों करंट आपस में ऐड भी हो सकती हैं और आपस में एक दूसरे का अपोज भी कर सकती हैं। क्लियर है? तो देखिए, तो बेसिकली अगर आपसे पूछा जाए तो रिएक्टेंस रिले जब भी आपसे पूछा जाएगा तो एक हाई स्पीड रिले होता है, और यह बेसिकली जो होता है क्या होता है, वोल्टेज रिस्ट्रेंट डायरेक्शनल रिले होगा या directional restraint over current relay. तो जो दो सौ बीस नंबर क्वेश्चन है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, तो ध्यान से समझिएगा कि दो सौ बीस नंबर का जो क्वेश्चन है यह बेसिकली मैंने कहा ना कि जो कॉइल है इसको मैंने इस तरीके से यूज किया है, अगर ये कॉइल इस तरीके से यूज हुआ है तो ये बेसिकली करंट को ऐड भी कर सकता है, मतलब ये यहाँ पे ऐड भी हो सकता है या फिर अपोज भी कर सकता है, ऐड भी हो सकता है और अपोज भी कर सकता है। तो ऐड होगा या फिर अपोज होगा, ठीक है। तो ये बेसिकली डिपेंड करेगा डायरेक्शनल रिस्ट्रेंट। तो अगर हम बात करें तो यहाँ पे जो सीटी है ये आपका जो रिस्ट्रेनिंग टॉर्क है ये किसके द्वारा होगा, सीटी के द्वारा जनरेट किया जाएगा। तो जहाँ पे मतलब कि रिस्ट्रेनिंग टॉर्क सीटी द्वारा जनरेट किया जाए वहाँ पे हमारा रिएक्टेंस रिले होगा, और इस रिले को हम बोलेंगे directional restraint over current relay. तो ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। तो I think आपको रिएक्टेंस रिले समझ में आ गया होगा। तो रिएक्टेंस रिले कुछ इस तरीके से हम करेंगे। ओके, तो आज के क्वेश्चन को हम यहीं पे छोड़ते हैं, नेक्स्ट वीडियो में हम फिर क्वेश्चंस लेके आएंगे। तब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब और शेयर जरूर कीजिए। Okay, thank you.